हेलो गाइज, तो आप लोग थंबनेल में देखा कि Ranchi University रांची का पीजी का लिस्ट यानी selection list kaise check kare या कैसे देखें। तो गाइज आप लोग को बता दूं, जो लोग ऑनलाइन सर्च कर रहे होंगे कि पीजी का लिस्ट कहाँ पे निकलेगा, Ranchi University रांची के वेबसाइट पे निकलेगा या कहीं पे भी, तो दोस्तों आप लोगों को उतना करने का ज़रूरत नहीं है, उतना चेक करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग के पास एक मेल गया हुआ होगा तो वहाँ पर से आप लोग चेक कर सकते हैं। तो गाइज आप लोग को मैं बताया कि मेल गया हुआ है, वहाँ पर से आप लोग चेक कर सकते हैं। तो वही आज मैं बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग मेल चेक कर सकते हैं और जान सकते हैं कि अपना यानी जो लोग अप्लाई किए थे वो लोग का सिलेक्शन हुआ या नहीं, वो लोग का अप्रूवल मिला या नहीं। और एक जगह है वहाँ पर से आप लोग देख सकते हैं, आप लोग जैसे कि आप लोग भरे होंगे Chancellor Portal पे फॉर्म अप्लाई किए होंगे, तो वहाँ पर भी आप लोग खोल के देखिएगा तो आप लोग Ranchi University रांची के लिए जहाँ पे भी अप्लाई किए थे वहाँ पे अप्रूवल मिल चुका है, यानी अप्रूव हो चुका है, यानी आप लोग का सिलेक्शन हो चुका है, आप लोग एडमिशन करा सकते हैं। तो चलिए आप लोग को मैं आज दिखाऊंगा लाइव कि किस तरह से मतलब देखें, चेक करें और क्या है स्टेप, एडमिशन लेने का प्रक्रिया क्या है, मैं आप लोग को बताऊंगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ जो लोग नए हैं मेरे चैनल में वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जो लोग बेल आइकन नहीं दबाए हैं वो लोग भी बेल आइकन भी दबा दें और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी करें, दोस्तों को भी बताएं कि इस तरह से मतलब अपना selection list देखें Ranchi University का। तो selection list नहीं दिखाऊंगा, जो पर्सनली जिसको मैसेज आया होगा वो लोग देख सकते हैं, जो लोग अप्लाई किए थे वो लोग देख सकते हैं। पूरा लिस्ट मैं नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि लिस्ट देखने के लिए आप लोग को जाना पड़ेगा Ranchi University का अपना डिपार्टमेंट में, जो जिसके लिए अप्लाई किया था उस डिपार्टमेंट में जाना पड़ेगा। तो मैं लिस्ट नहीं दिखा सकता क्योंकि जैसे कि डॉक्टर श्यामा ने लिस्ट निकाल रखा है तो उस तरह का Ranchi University ने नहीं निकाल रखा है, डायरेक्ट अप्रूवल दे रहे हैं, वो लोग अप्रूव कर रहे हैं और मतलब उनका अलग सिस्टम है, इनका अलग सिस्टम है। इसीलिए डॉक्टर श्यामा वाला लोग बहुत कोई बोल रहे हैं कि किस तरह से हम लोग मतलब डॉक्टर श्यामा का निकल गया है ऑनलाइन लिस्ट, तो इसका क्यों नहीं निकल रहा है, देखिए ये। तो हम मेरे से भी बहुत कुछ कोई पूछने का कोशिश किया तो मुझे भी पता नहीं था, पर मुझे कुछ देर पहले पता चला है कि इस तरह से मतलब ये Ranchi University सिलेक्ट कर रहा है, तो वही आज मैं आप लोग को बता रहा हूँ। तो ईमेल में किस तरह से आता है चलिए देखते हैं। देखिए मैं अपना ईमेल खोलता हूँ, मेरे को भी आया है तो वही मैं दिखा रहा हूँ किस तरह से selection list का मैसेज आया है ईमेल में। तो ईमेल मेरा यहाँ पे रहा, ये ईमेल। तो देखिए एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा आप लोग ईमेल को।
तो ये मेरा, ये ईमेल मेरा नहीं दिया हुआ था, लेकिन ऑल मैं कर लिया हूँ, इसीलिए ऑल इनबॉक्स कीजिएगा तो आप लोग सब जितना भी आपका ईमेल आईडी का मैसेज होगा सबका मैसेज आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सपोर्ट, जूम करके नहीं दिखा, दिखा सकता इसे, चलिए बता रहा हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है support U N N I यानी यूनिवर्सिटी, ठीक है, शॉर्ट में लिखा है। Admission confirmation by university dear applicant. तो देखिए मेरा तेरह दिसंबर तेरह को आया हुआ है योर एप्लीकेशन फॉर। तो इस तरह का आप लोग को भी दिखेगा, तो आप लोग भी देख सकते हैं। तो चलिए इसी को खोलते हैं हम लोग। देखिए इस तरह से आप लोग का भी आया होगा मैसेज, खोल सकते हैं। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप किस तरह से करना है। तो एडमिस-, एडमिशन कंफर्मेशन बाय यूनिवर्सिटी, आप लोग सॉरी आप लोग दे, देख रहे हैं ऊपर में क्या लिखा हुआ है, ऊपर में लिखा हुआ है यहाँ पे देखिए, सॉरी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, एडमिशन कंफर्मेशन बाय यूनिवर्सिटी, मतलब एडमिशन कंफर्म कर दिया है, मतलब एडमिशन कराने के लिए। देखिए नीचे में क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, dear applicants your application, application for admission of in Ranchi university Ranchi, मतलब मेरा एप्लीकेशन मतलब क्या बोलते हैं Ranchi University रांची के लिए has been approve by the university, मतलब Ranchi University रांची के लिए अप्रूव मिल चुका है मेरे एप्लीकेशन को, ठीक है। फिर आगे देखते हैं क्या, you are direct to download the format of undertaking, और इसीलिए आप क्या कर सकते हैं कि डायरेक्ट आप अंडरटेकिंग फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। और जो लोग नहीं करने जा, जानिएगा, जो लोग मतलब जिनको पता नहीं कि अंडरटेकिंग फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है, वो लोग मेरे को कमेंट कीजिएगा, मैं बता दूंगा किस तरह से डाउनलोड करना है। हो सके तो पर्सनली भी मैं मैसेज करके या भेज के मैं दिखा दूंगा कि कौन सा है डॉक्टर, अ, Ranchi University का अंडरटेकिंग फॉर्म। तो लिखा हुआ है you are direct, directed to download the format of undertaking form university website. तो यहाँ पर लिखा हुआ है आप लोग को दोस्तों कि यूनिवर्सिटी वेबसाइट या फिर कॉलेज का वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। After filling the same send the sign copy, उसके बाद फिल करने के बाद जो अंडरटेकिंग फॉर्म ये डाउनलोड कीजिएगा उसको निकलवा के फिल करने के बाद ऐसे ही ऑनलाइन नहीं है दोस्तों, ये ऑफलाइन है, तो आप लोग निकलवा के फिर उसको पेन से भर के फिर ये करना है। क्या करना है फिर देखिए, copy to concern to college through the email, मतलब कॉलेज, अगर कॉलेज आपको ईमेल प्रोवाइड किया गया है उसमें देखिएगा नीचे साइड लिखा हुआ है Ranchi University रांची वालों के लिए लिखा हुआ है, सब्जेक्ट लिखा हुआ है और बगल में ईमेल आईडी लिखा हुआ है। तो वहाँ पर भी जिस किसी के लिए मतलब जिस डिपार्टमेंट के लिए आप अप्लाई किए हैं, जिस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किए हैं, उसके बगल में ईमेल आईडी दिया है, उसी ईमेल आईडी में भेजिएगा।
या फिर जो लोग Ranchi University के अंडर में आते हैं और कोई दूसरा कॉलेज है, जैसे कि क्या बोल सकते हैं रांची मतलब Ranchi University के अलावा जो Ranchi University के अंदर में आते हैं, ऑटोनोमस हैं, वो लोग अगर कॉलेज से प्रोवाइड किया गया है ईमेल आईडी तो उसमें भेज सकते हैं, या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम होगा जैसे व्हाट्सएप हो सकता है, कुछ भी मतलब हो सकता है, अपना कॉलेज कुछ भी दे सकता है जिसमें वो लोग को सुविधा लगे वो उसमें अपना ये, ये फॉर्म मंगाए। तो जो जो जैसा जो जिस कॉलेज का जैसा नियम है उसके अनुसार मैं तो Ranchi University के बता रहा हूँ। Ranchi University में साफ साफ है कि एक साइड अंडरटेकिंग फॉर्म के नीचे दो पेज है, अंडरटेकिंग फॉर्म वाला ऊपर है, उसको निकाल के भर के आपको भेजना है। किसमें भेजना है, नीचे साइड पेज दिया हुआ उसमें लिखा हुआ है कि एक साइड क्या लिखा हुआ है, एक साइड लिखा हुआ है सब्जेक्ट और एक साइड लिखा हुआ है ईमेल आईडी। तो उस ईमेल आईडी में आप लोग भेज सकते हैं, जिस सब्जेक्ट का अप्लाई किए तो उसी में भेजिएगा। ये नहीं भेजिएगा कि यहाँ पे लिखा हुआ है please don't send this copy at, मतलब गलती नहीं कीजिएगा बोल के यहाँ पे लिखा हुआ है क्या कि जो Chancellor Portal का जो ईमेल आईडी है उसमें नहीं भेज दीजिएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा आपका, मतलब कोई एक्सेप्ट भी नहीं करेगा, तो इसमें नहीं भेजिएगा। चलिए देखते हैं नीचे क्या ईमेल आया है फिर। फॉर your support, मेरे सपोर्ट में क्या है, Chancellor Portal Jharkhand, E M U at the rate D H T Chancellor Portal Jharkhand. चलिए देखिए तो स्टेप क्या है वो देखते हैं, क्या स्टेप है। देखिए first step, follow this step carefully. तो देखिए फर्स्ट स्टेप में हम लोग को क्या करना है, देखिए फर्स्ट स्टेप में क्या करना है, log in on Chancellor Portal with your email ID. तो आप लोग Chancellor Portal में से भी देख सकते हैं, आप लोग को बताया था मैं कि Chancellor Portal में आप लोग देख सकते हैं जिसका जिसका अप्रूव है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो login in password, email ID और पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं। You can see various important information update through the your login only. Step two में क्या कहा है कि if your name appear in selection list, मतलब आपका नाम अगर सिलेक्शन लिस्ट में मतलब ये अपियर किया गया है तो प्रिपेयर बाय यूनिवर्सिटी, जिस सिलेक्शन लिस्ट जो यूनिवर्सिटी द्वारा बनाया गया उसमें अगर आपका सिलेक्शन हो चुका है तो then you need to check whether तो application status has been approve. तो आ, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, अप्रूव लिखा हुआ है ना, तो देखिए क्या लिखा हुआ है, your application status has been, status check कीजिएगा तो वहाँ पर क्या लिखा हुआ होगा, अप्रूव लिखा हुआ होगा। कॉलेज में नहीं लिखा हुआ, अगर कॉलेज में पेंडिंग ही दिखा रहा होगा, सिर्फ यूनिवर्सिटी में अप्रूव लिखा हुआ होगा। तो यहाँ पे अप्रूव हो चुका है। अब स्टेप थ्री में क्या करना है, up, if approve by university then you are direct download the format of undertaking form. तो आप, आपका अप्रूव दिख रहा होगा, वहाँ पर से आप लोग को बताया गया था कि वहाँ पर आपका अप्रूव दिख रहा होगा तो आप क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और Ranchi University के वेबसाइट में दिया हुआ है undertaking form, M A undertaking form, admission undertaking form. देखिएगा सेकेंड लिस्ट, सेकेंड जो मतलब क्या बोले नोटिस है वही है, उसी में दिया हुआ है अंडरटेकिंग फॉर्म। तो उसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर से देख सकते हैं कि किस तरह से, और वही उसी को कैफे या कहीं पे भी निकलवा के उसको भर के फिर ईमेल ई दिया हुआ होगा नीचे में ईमेल आईडी, उसी में भेज सकते हैं। तो वही बोलता है कि download format of undertaking form university website या कॉलेज का वेबसाइट से, अगर कॉलेज है तो कॉलेज का वेबसाइट। स्टेप फोर में क्या करना है, after filling the same send the sign the copy undertaking to concern the college through the email ID provide. तो मैं जो बोला प्रोवाइड किया है ईमेल आईडी उसी में भेजना है, तो वही है और कुछ नहीं। पांचवा स्टेप में क्या है कि college will be appear your application only after prepare verification of undertaking form submit by you. मतलब कि जब अप्रूव your application only, मतलब कॉलेज जो अप्रूव नहीं है, पेंडिंग है, आप लोग देखिएगा तो पेंडिंग हो, पेंडिंग है, वहाँ पर सिर्फ यूनिवर्सिटी अप्रूव दिया गया है। तो कॉलेज अप्रूव कब मिलेगा, जब आप लोग अंडरटेकिंग फॉर्म भेजिएगा तब अप्रूव होगा, वो पेंडिंग ही रहेगा नहीं तो अप्रूव। जब अप्रूव नहीं होगा तो आप पेमेंट भी नहीं कर सकते हैं, एडमिशन के लिए पेमेंट भी नहीं कर सकते हैं, तो उसको अप्रूव करना होगा। अप्रूव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको अंडरटेकिंग फॉर्म भेजना पड़ेगा। तो चलिए आगे क्या लिखा हुआ है, submit by the you you soon after approve college you will the pay button, मतलब तभी आपका पे बटन आएगा। Reminder remember you will have to pay the admission fee by this process only and by no any other mode. Step six क्या है, after successful payment admission fee you can easily download the fee payment receipt for other use, मतलब कुछ अगला यूज के लिए आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं पेमेंट करने के बाद। फिर नोट नीचे क्या है, नोट में this is computer generate email for information purpose and nobody can claim the behalf of this email only for any clear clarification university college nodal officer may be contact, university decision will be final this regard. यदि आपके बैंक खाते से डेबिट या कट चुकी है तो दोबारा पेमेंट ना करें। और यहाँ पे लिंक है, देख सकते हैं आप लोग। अगर एक आप लोग को हमेशा सचेत, मेरे साथ गलती हो चुका है इसलिए आप लोग को भी मैं सचेत कर दे रहा हूँ। जब मैं बीए का फॉर्म अप्लाई कर रहा था, मेरा नहीं किसी और का अप्लाई कर रहा था, तो उसमें क्या हुआ कि मैं एक बार पेमेंट कर दिया तो फिर तो भी एक क्या दिखा, मतलब फिर से अप्लाई करने, मतलब पे नाउ फिर से लिख रहा है। तो वहाँ पर आप लोग डरिएगा नहीं, उसको सिर्फ क्या कर दीजिएगा, आपका पेमेंट कट चुका है, पैसा पेमेंट कर दिए हैं, मतलब आपका अकाउंट से कट चुका है, तो आप लोग को दोबारा पेमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं। क्या कीजिएगा, लॉगिन आईडी में ही बाएं साइड में एक पेमेंट हिस्ट्री होता है। पेमेंट हिस्ट्री में जाने के बाद एक होता है रीचेक करने के लिए दिया हुआ है, बैंक चेक करने के लिए, तो उसको टच कर दीजिएगा, आपका पेमेंट मतलब चेक हो जाएगा। उसके लिए भी मैं वीडियो बनाया हूँ, आप लोग देख सकते हैं मेरा वीडियो, अच्छे से समझ में आ जाएगा। यदि आपके बैंक खाते से राशि डेबिट या कट चुकी है तो दोबारा पेमेंट ना करें, साफ साफ लिखा हुआ है। जब तक कि आपके बैंक के कहते हैं एक खाते में डेबिट या कटी हुई वापस राशि ना आ जाए, मतलब वापस जब तक नहीं आएगा तब तक आप पेमेंट नहीं कीजिएगा। कुछ भी प्रॉब्लम होगा कमेंट करके मेरे को बताइए, मैं सोल्व करने का कोशिश करूँगा। और दोबारा कभी पेमेंट मत कीजिएगा, बस यही है। तो आप लोग को समझ में आया होगा। और और एक चीज़ आप लोग को बता दे रहा हूँ क्या कि आप लोग का जो Chancellor Portal में अप्रूव किस तरह से दिखाएगा वो भी दिखा दे रहा हूँ मैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, दिखा दे रहा हूँ। भले लंबा वीडियो हो रही है थोड़ा, लेकिन कोई बात नहीं, दिखा दे रहा हूँ फटाफट। तो देखिए Chancellor Portal में जाते हैं। सबसे पहले हम लोग को क्या जाना है, Chancellor Portal जाने के लिए सबसे पहले हम लोग को क्रोम में जाना है। तो मैं क्रोम खोल लिया हूँ और देखिए मैं अपना लॉगिन आईडी करने के बाद दिखाऊंगा आप लोग। इसे कैप्चर में डाल देता हूँ। आप लोग लॉगिन आईडी आप लोग को मिला होगा, जो लोग कैफे में अप्लाई किए हैं उन लोग को भी ईमेल आईडी होगा और पासवर्ड आप लोग जो जनरेट करवाए थे होंगे वही होगा, E F B N के। चलिए मेरा लॉगिन आईडी करके मैं दिखा दे रहा हूँ। देखिए मैं बताया कि पेमेंट, चलिए कोई बात नहीं, अभी उसको बाद में बताता हूँ। चलिए देखिए इस तरह का लॉगिन खुल जाएगा। तो देखिए सबसे नीचे में देखिएगा approval application payments for admission. तो यहाँ पे देखिएगा क्या है, यहाँ पे देखिएगा ये मेरा डॉक्टर श्यामा का था, फर्स्ट जो एप्लीकेशन था डॉक्टर श्यामा का था, मुझे अप्रूव नहीं मिला यहाँ डॉक्टर श्यामा में, यानी कि मेरा एडमिशन नहीं हो सकता, सिलेक्शन नहीं हुआ, तो अब फिर कॉलेज से भी नहीं हुआ। और देखिए यहाँ पे देखिए Ranchi University, आप लोग को क्या बता रहा हूँ, Ranchi University के बता रहा हूँ। तो यहाँ Ranchi University का मैं भरा था, जो कि पीजी डिपार्टमेंट के लिए भरा था, पीजी कैंपस के लिए Ranchi University का, तो उसमें मेरा हो चुका है। देखिए यहाँ पे आप लोग का भी इसी तरह दिखाया गया अप्रूव। ऊपर में देखिए क्या लिखा हुआ, ऊपर में देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है वो देखिए क्या लिखा हुआ, अप्रूव बाय यूनिवर्सिटी। तो देखिए मेरे को यहाँ पे अप्रूव मिल चुका है, किसके द्वारा, यूनिवर्सिटी के द्वारा मिल चुका है। तो ये जो ये यूनिवर्सिटी के द्वारा मिल चुका है अप्रूव। अब हमको लेना है कॉलेज के द्वारा, तभी हम पेमेंट कर सकते हैं। आप लोग देखिए कब पेमेंट के लिए दिखाएगा, एडमिशन स्टेटस कब कंप्लीट होगा, जब ये पेमेंट मैं कर दूंगा एडमिशन के लिए तब। तो देखिए ये अप्रूव अभी मिल चुका है मेरे को, यूनिवर्सिटी से मिल चुका है हमको। अब बचा हुआ है पेंडिंग कॉलेज से, कॉलेज से बचा हुआ तो कॉलेज के लिए क्या करना पड़ेगा, आप लोग को अंडरटेकिंग फॉर्म, अंडरटेकिंग फॉर्म भेजना पड़ेगा। अंडरटेकिंग फॉर्म को आप भरने के बाद आपको जो ईमेल आईडी दिया गया है उसमें भेजना पड़ेगा, ठीक है। भेजने के बाद जो ये पेंडिंग दिखा रहा है, यहाँ ये पेंडिंग दिखा रहा है आपका, देखिए मेरा यहाँ पे पेंडिंग दिखा रहा है, ये क्या हो जाएगा, इस तरह का अप्रूव हो जाएगा। अप्रूव्ड हो गया। फिर आपको यहाँ पे आएगा एक पे नाउ करके, पे नाउ करके बटन आएगा एक, तो पे नाउ करने करके बटन आएगा जो पेंडिंग दिख रहा है वहाँ पे। फिर इस पे नाउ पे आपका जितना भी अमाउंट लग रहा है एडमिशन में, वो अमाउंट आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग, तीन चीज़ से आप पेमेंट कर दीजिएगा, आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। उसके बाद पेमेंट करने के बाद आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। और कोई भी रेफरेंस के लिए आप एडमिशन का जो पैसा पेमेंट करेंगे उसका रिसिप्ट आप निकाल सकते हैं। तो चलिए कहाँ पे आपका पैसा फंसता है वो आपको इस वीडियो में भी दिखा देता हूँ, फंसता कहाँ पे है। चलिए, तो आप यहाँ पे पेमेंट कर देते हैं, उसके बावजूद भी आपका क्या दिखाएगा, यहाँ पे पे नाउ दिखाएगा। आपका अकाउंट से कट चुका होगा, आपका अकाउंट से कट चुका होगा, लेकिन भी क्या दिखाएगा यहाँ पे, पे नाउ दिखाएगा। तो उसके लिए क्या कीजिएगा कि आपका सबमिट हुआ कि नहीं पैसा, आपका पेमेंट जो किए वो सही स्थान गया कि नहीं, मतलब अप्रूव, मतलब फाइनल आपका एडमिशन हुआ कि नहीं, ये कैसे जांचे। तो इसके लिए भी मैं वीडियो अच्छी तरह बनाऊंगा, लेकिन चलिए इस वीडियो में आप लोग बने हैं तो इसको भी मैं बता देता हूँ। तो इसके लिए क्या कीजिएगा, आप यहाँ पे जाइएगा, देखिए यहाँ पे जाइएगा, देखिए अच्छे से यहाँ पे जाइएगा तो क्या लिखा हुआ है, पेमेंट हिस्ट्री, देख रहे हैं पेमेंट हिस्ट्री, पेमेंट हिस्ट्री देख रहे हैं। तो इसी में टच कीजिएगा, तो इसी में क्या करना है, टच कर देना है, जिसे मैं टच कर दिया। तो यहाँ पे देखिए मैं अप्लाई किया था उस टाइम का सक्सेस में, देखिए अप्लाई किया था, पेमेंट सक्सेस हो गया, पेमेंट सक्सेस हो गया, ठीक है। तो ये तो अप्लाई किया था मैं उसके लिए था। जब एडमिशन कीजिएगा आपका तो आप तो अप्लाई का आपका दिखावे करेगा, लेकिन एडमिशन कीजिएगा उसका भी यहाँ पे दिखाएगा। देखिएगा एक बार यहाँ पर से आप लोग चेंज कर सकते हैं, कहाँ पर से, यहाँ पर से, यहाँ पर से क्या कर सकते हैं, सक्सेस में देखिएगा। तो सक्सेस में अगर नहीं दिखाएगा आपका पैसा पेमेंट किया हुआ तो क्या कीजिएगा, आप फेल्योर में देखिएगा, जी नीचे फेल्योर है तो उसमें देखिएगा। तो फेल्योर में देखिए, देखिए जैसे कि मेरा एक फेल हो गया था, हो गया था, तो फेल हो गया था, तो इस तरह का आपका भी फेल दिखाएगा, जो अभी फिलहाल तुरंत पेमेंट करेंगे उसको वो फेल दिखाएगा और पे नाउ बटन दिख रहा होगा और पैसा कट चुका होगा। तो क्या कीजिएगा, इसी फेल्योर दिखेगा उसको क्या कीजिएगा, ऐसा करके यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग रीचेक B A A bank, तो इस इसमें टच कर दीजिएगा। कहाँ पे? यहाँ पे, यहाँ पे टच कर दीजिएगा। ये कुछ देर के लिए ये होगा, फिर आपका स्टेटस यहाँ पे सक्सेस हो जाएगा। क्योंकि ये मेरा फेल ही था, कुछ प्रॉब्लम की वजह से फेल ही था, इसीलिए मेरा सक्सेस नहीं हुआ। ये मेरा एडमिशन का पैसा नहीं है, ये रजिस्ट्रेशन का पैसा है, मतलब जिस टाइम फॉर्म अप्लाई कर रहा था उस टाइम का पैसा है। तो पेमेंट करने में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी बैंक की तरफ से, जिसके जिस जिसके कारण मेरे को ओटीपी नहीं आया था, इसीलिए आपका फेल्योर दिखा रहा है यहाँ पे। ये आपका फिर सक्सेस हो जाएगा। तो इस तरह से करना है आपका, ये रीचेक कीजिएगा, आपका सक्सेस हो जाएगा। यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे पेमेंट फेल दिख रहा है तो यहाँ पे आपका सक्सेस हो जाएगा, यानी कि आपका फाइनल सबमिट हो गया है, पेमेंट आपका हो चुका है। तो यही था वीडियो। तो कुछ भी प्रॉब्लम होगा कृपया करके मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को बताइए कि किस तरह से Ranchi University का अपना चेक करें और किस तरह से जांचें। तो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी सिखाइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।